Hello friends, ms coder में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे coupling और cohesion क्या होता है, और आज की इस वीडियो में सिर्फ हम coupling के बारे में बात करेंगे, इसके टाइप के बारे में बात करेंगे और इसके हम हर पॉइंट को जानने की कोशिश करेंगे। तो इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। तो यहाँ पर देखिए, पहले हम coupling के बारे में पढ़ते हैं। Coupling in software engineering is a part of SRS that is used to define the factors of dependency and independency of each module of software with other modules. जो coupling होता है ये हमारे SRS का एक पार्ट होता है। और coupling हमें क्या बताता है, जैसे सपोज कीजिए कि हमारा एक प्रोजेक्ट है और प्रोजेक्ट के अंदर बहुत सारे मॉड्यूल्स होते हैं, तो ये हमें बताता है कि एक मॉड्यूल दूसरे मॉड्यूल पर किस तरह से डिपेंड है और कितना डिपेंड है। मतलब डिपेंडेंसी का मतलब ये होता है कि जैसे सपोज कीजिए कि मॉड्यूल ए है और ये मॉड्यूल बी है, अगर हम मॉड्यूल ए में कुछ चेंजिंग करते हैं तो मॉड्यूल बी पर कितना चेंज होता है, उसका कितना इफेक्ट पड़ता है, वो हमें coupling बताता है कि इन दोनों में कितना इंटरेक्शन है, इन दोनों के बीच में कितनी डिपेंडेंसी है, वो हमें पता चलता है coupling से। A good software will have low coupling. जो अच्छा सॉफ्टवेयर होता है उसमें कम से कम coupling होना चाहिए। मतलब अगर हम किसी एक मॉड्यूल को चेंज कर रहे हैं या किसी एक मॉड्यूल पर कुछ एक्शन परफॉर्म कर रहे हैं तो जो दूसरा मॉड्यूल है उसकी परफॉर्मेंस पर उस पर कोई भी अफेक्ट नहीं होना चाहिए। यह हमें बताता है कि लो coupling होना चाहिए। चलिए अब हम coupling के कुछ टाइप पढ़ते हैं। तो यहाँ पर coupling हमें अलग-अलग टाइप प्रोवाइड करता है। तो सबसे पहला जो टाइप है यहाँ पर data coupling. If modules communicate with each other by passing data is called data coupling. जब प्रोजेक्ट के अंदर, सॉफ्टवेयर के अंदर मॉड्यूल आपस में डेटा को सेंड करके कम्युनिकेट करते हैं, डेटा को एक दूसरे को सेंड करते हैं, तब हम बोलते हैं कि वहाँ पर data coupling हो रही है। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर, इसका नेक्स्ट टाइप होता है स्टेम coupling. स्टेम coupling में क्या होता है, चलिए इसको पढ़ते हैं। In stem coupling the complete data structure is passed from one module to another module. जब हम एक मॉड्यूल के सारे डेटा स्ट्रक्चर को किसी दूसरे मॉड्यूल के पास सेंड करते हैं तब हम बोलते हैं कि वहाँ पर स्टेम coupling हो रहा है। लेकिन स्टेम coupling के अंदर एक ड्रॉबैक ये होता है कि सपोज कीजिए कि ये हमारा मॉड्यूल ए है, मॉड्यूल ए है और ये हमारा मॉड्यूल बी है। तो अगर मॉड्यूल बी को कुछ डेटा चाहिए ए से, तो यहाँ पर अगर इनके बीच में स्टेम coupling हो रहा है तो ये ए क्या करेगा, अपना पूरा डेटा स्ट्रक्चर इसको सेंड कर देगा, लेकिन मॉड्यूल बी को सिर्फ कुछ ही डेटा चाहिए था, कुछ ही पॉइंट्स चाहिए थे, तो इसलिए यहाँ पर स्टेम coupling क्या करता है कि पूरा डेटा स्ट्रक्चर को सेंड कर देता है, जिससे यहाँ पर ये इसका ड्रॉबैक होता है। तो जितना हमें ज़रूरत होना चाहिए हमें सिर्फ वही डेटा मिले, तो इसलिए हम स्टेम coupling को बहुत ही कम यूज़ करते हैं। फिर होता है यहाँ पर थर्ड जो इसका टाइप होता है कंट्रोल coupling. कंट्रोल coupling क्या बताता है हमें, If the modules communicate by passing control information then they are said to be control coupled. Control coupling का मतलब क्या है कि सपोज कीजिए कि हमारा ये ए है, मॉड्यूल ए है, ये मॉड्यूल बी है, तो मॉड्यूल ए क्या करेगा, एक फ्लैग को सेंड कर, सेट कर देगा अपने डेटा किसी भी पॉइंट के ऊपर और ये बता देगा मॉड्यूल बी को कि अगर आपके पास वो फ्लैग है तभी आप इस डेटा को यूज कर सकते हो, यानी कि इसके डेटा को कंट्रोल कर सकते हो, तब वहाँ पर होता है कंट्रोल coupling. नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर external coupling. When modules when modules are dependent on each other by sharing a common external data format. देखिए इसको हम एक एग्जांपल से समझते हैं कि सपोज कीजिए यहाँ पर एक मॉड्यूल ए है और यहाँ पर एक मॉड्यूल यहाँ पर बी है, यहाँ पर दो मॉड्यूल है ए और बी, और यहाँ पर एक कोई डेटा है तो मॉड्यूल ए भी इसी डेटा को सेंड कर रहा है और मॉड्यूल बी भी इसी डेटा को सेंड कर रहा है या एक्सेस कर रहा है, तब हम बोलेंगे कि वहाँ पर External coupling हो रही है, जहाँ पर दो मॉड्यूल कॉमन डेटा को शेयर करते हैं, कॉमन डेटा को एक्सेस करते हैं, तब वहाँ पर बोलते हैं हम कि यहाँ पर External coupling हो रही है। चलिए अब हम इसके नेक्स्ट टाइप के बारे में पढ़ते हैं। तो यहाँ पर नेक्स्ट जो इसका टाइप होता है coupling का वो होता है common coupling. When two modules have common share data और ग्लोबल डेटा। जब दो मॉड्यूल के पास क्या होता है, कॉमन शेयर डेटा होता है या कॉमन ग्लोबल डेटा होता है, तब हम वहां पर बोलते हैं कि कॉमन coupling हो रही है। नेक्स्ट और लास्ट जो इसका टाइप होता है वो होता है content coupling. It occurs when module is passed from one module to middle of another module. देखिए कंटेंट coupling में क्या होता है कि सपोज कीजिए कि यहाँ पर एक मॉड्यूल हमारा ये है, यानी कि हमारा प्रोजेक्ट पी वन, पी वन है और ये हमारा प्रोजेक्ट टू है, तो इसमें कोई मॉड्यूल कुछ इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट कर रहा है, तो वो एग्जीक्यूट करते करते इस प्रोजेक्ट से क्या होता है, दूसरे प्रोजेक्ट के इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने लगता है, तब हम वहाँ पर बोलते हैं कि कंटेंट coupling हो रही है। तो देखिए यही चीज़ हमने लिखा हुआ है कि it occurs when module is passed from one module to middle of another module. मतलब एक मॉड्यूल के मिडल में से जब दूसरे मॉड्यूल के इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने लगता है तब हम वहाँ पर बोलते हैं कि यहाँ पर कंटेंट coupling हो रही है। तो I hope कि आज की ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुई होगी और आज की इस वीडियो से आपने कुछ नया सीखा होगा तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, और अगर आप इसी तरह की वीडियोस को देखना चाहते हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखना चाहते हैं, तो भी आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.